नमस्कार, मैं विकास चंद्र गुड्डू बाबा एक बार पुनः आप सभी लोगों के बीच में फेसबुक लाइव पर आ रहे हैं। आज का विषय जो होगा वो सबसे ज्वलंत होगा, जो राज्य का और राष्ट्र का भविष्य से जुड़ा हुआ मामला है, वह है छात्रों के संबंध में। विषय की शुरुआत करने से पहले थोड़ा इंतजार कर लेते हैं, कुछ लोग और। रोशन सिंह राठौर जुड़ गए हैं, आपका बहुत बहुत अभिनंदन है। मुझे बहुत अच्छा लगता है कि हमारे लोग बिल्कुल जैसे ही मैं लाइव में आता हूँ जुड़ना शुरू कर देते हैं, इंतज़ार करते हैं लोग। और लोग कुछ जुड़ रहे हैं। आज राजकुमार पाठक जी, वीरेश सिन्हा,
जुड़ने के लिए बहुत बहुत आभार।
बहुत बहुत आज मुझे इतनी अपार खुशी हो रही है कि ऐसे आदमी आज हमारे लाइव में जुड़े हैं जिन्हें मैं अपना चाणक्य मानता हूं। मैं अपने आप को नहीं रोक पा, पा रहा हूं, मैं भावुक हो चुका हूं इन, इन, इन वीरेश जी का ये देखकर। आज से 20 साल पहले पहली बार इनसे मेरी मुलाकात हुई थी पटना के कंकड़बाग में, और उस समय इन्होंने हमारी योजना पर, हमारे कार्यक्रमों पर कहा था कि गुड्डू बाबा आप जिस कार्यक्रम को करने जा रहे हैं इसमें आपकी पूरी जीवन लग जाएगी, लेकिन लगे रहिएगा तो कुछ न कुछ समाज को देने में आप सफल हो पाइएगा। मैं इन्हें सैल्यूट करता हूं और मैंने स्पष्ट कहा उद्गार के तौर पर कि ये हमारे चाणक्य हैं वीरेश सिन्हा जी। और चाणक्य मैं इसलिए कह रहा हूं कि यदि मुझे सिलेक्ट करने की आवश्यकता पड़ गई भविष्य में कि बिहार में 10 ईमानदारों को खोजिए, तो मैं वीरेश सिन्हा का नाम सबसे ऊपर रख दूंगा, डॉक्टर वीरेश सिन्हा। आज कुछ लोग जो सत्ता का सुख भोग रहे हैं उसका बहुत बड़ा श्रेय हमारे वीरेश जी को जाता है, लेकिन जो दर्द इन लोगों ने झेला है, धर्मेंद्र जी जुड़ रहे हैं, ये सारे लोग जिन लोगों ने पूरा जीवन इस राज्य को दिया, बचाने के लिए दिया, कुछ लोगों ने सत्ता का सुख, कुछ क्या अधिकांश लोग भोग रहे हैं, और सबसे ज्यादा यदि कष्ट पहुंचाया गया तो मैंने जो कहा था पशुपालन के संबंध में एलआरएस को खत्म कर देना, पशुधन की जो भी थी म्यूट का जो मामला था उसको खत्म कर देना, वर्तमान व्यवस्था ने भी खत्म किया है और उसमें वीरेश जी जैसे लोग भी पीड़ित हुए हैं। और निश्चित तौर पे आज मेरा मनोबल ऊंचा हुआ है कि आज के 20 साल पहले जिस व्यक्ति ने मुझे ये कहा था कि गुड्डू बाबा जिस काम को आप करने जा रहे हैं पूरा जीवन लग जाएगा, लेकिन लगे रहिएगा, तो निश्चित रूप से आने वाले समय में आपको मैं कह रहा हूं कि समाज को कुछ दे पाइएगा। आज यदि मैं कुछ बोलने की स्थिति में हूं तो वीरेश सर, धर्मेंद्र जी, जितने लोग हैं सभी लोगों का मैं ऋण अंतिम सांस तक नहीं चुका पाऊंगा।
अब मुद्दे पर।
अब बहुत सारे लोग जुड़ गए हैं, विनय कुमार तिवारी जी आ गए, शिवारंजन प्रसाद,
अब सभी का जुड़ने के लिए आभार।
सभी लोग जो जुड़ रहे हैं, सभी लोग जुड़ते जा रहे हैं। रक्तवीर फारूक अहमद सिवान से, ये ये ऐसा रक्तवीर है जिसने पूरी जीवन सिवान जिले में एक ऐसा नाम फारूक अहमद का है कि मैं समझता हूं कि जो लोग भी थोड़ा समाज से जुड़े हुए हैं वह लोग इस हमारे सामाजिक योद्धा को जरूर जानते हैं। अहमद, आपका भी बहुत बहुत, आप तो, आपको तो मैं आशीर्वाद ही दूंगा। सुखी रहिए, खुश रहिए और आने वाले समय में हमारे सिवान जिले का नाम रोशन करिए। यह आशीर्वाद है आपके लिए और आपकी पूरी टीम के लिए। चलिए अब हम लोग मुद्दे पर आते हैं। आज बड़ा ही चिंता करने वाला, चिं-, चिंता और सोचने का विषय है। मैं अखबार सुबह सुबह जब देखा हूं तो अखबार में मैंने देखा, चिंता सिर्फ इस बात का नहीं है कि सिर्फ छात्रों की बात है, चिंता इस बात का है कि इस देश में क्या हो रहा है। हमारे सामने एक पेपर है, आप लोग देख सकते हैं इसे। एक तरफ एक राज्य के, हमारे पड़ोसी राज्य के मुख्यमंत्री जी का स्टेटमेंट है, एक तरफ हमारे इस राज्य, अपने राज्य के माननीय मुख्यमंत्री जी नीतीश जी का स्टेटमेंट है। योगी जी ने छात्रों को लाने के लिए कोटा भेजी 300 बसें। दूसरी तरफ बिल्कुल पैरेलल में है, हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी नीतीश जी ने कहा कि केंद्र देखे, ऐसे में तो lockdown बेमतलब हो जाएगा।
अब स्थिति ये है कि क्या इस देश में अलग अलग राज्य अलग अलग कानून चलाएंगी, अपनी अपने तरह की व्यवस्थाएं चलाएंगी इस देश में? यह बहुत बड़ी चिंता का विषय है। यदि योगी जी सही हैं तो मेरे माननीय नीतीश जी गलत हैं, और नीतीश जी यदि सही हैं तो माननीय मुख्यमंत्री योगी जी गलत हैं। और इसका अब मैं सीधे सीधे मैं अपने बच्चों को कहूंगा कि मेरी आवाज़ को जैसे भी हो माननीय प्रधानमंत्री जी तक पहुंचा दिया जाए कि अब आप इस देश में अभी एक सर्वे सर्वा हैं, प्रमुख हैं, आप इस पर निर्णय लीजिए कि आखिर ये क्या हो रहा है। इन राज्यों के बीच में, पड़ोसी राज्यों के बीच में आपस में क्या हो रहा है। और सबसे बड़ा मुझे आश्चर्य इस बात का लगा कि इस राज्य के जो अभी चीफ सेक्रेटरी माननीय मुख्य सचिव दीपक कुमार जी हैं, सुलझे हुए हैं, बहुत बड़ा उनका कंट्रीब्यूशन है इस राज्य के लिए, स्वास्थ्य से लेकर हर विभागों में जहां भी रहे उन्होंने कुछ किया है, अच्छा काम किया है। लेकिन उनका एक स्टेटमेंट इसी पेपर में नीचे मैं देख रहा हूं कि छात्रों को अनुमति दी गई तो श्रमिकों का को क्यों रोका जाएगा? और इसका मतलब है कि श्रमिकों के वजह से छात्रों की उपेक्षा, छात्र जो हैं वो अपने स्वयं नहीं, इच्छा से नहीं गए हैं। मैं बोल रहा हूं इस राज्य के लोगों के लिए, सभी लोगों को मैं बता रहा हूं कि हमारे जो बच्चे बिहार से बाहर पढ़ने गए हैं वह स्वेच्छा से नहीं गए हैं, उन्हें यहाँ की शिक्षा व्यवस्था ने बाध्य किया है कि वो बाहर पढ़ने के लिए जाएं। क्योंकि हम लोग जो पढ़ा करते थे तो इंटर की जो पढ़ाई होती थी, कॉलेज में इंटर की पढ़ाई होती थी, उसमें एमए किए हुए स्नातकोत्तर के शिक्षक होते थे, पीएचडी वाले शिक्षक होते थे, वो लोग इंटर का पढ़ाई, इंटर साइंस की पढ़ाई कर पढ़ाते थे कॉलेजों में। मैं एन कॉलेज में पढ़ा हूँ, एन कॉलेज में आईएससी में बच्चे फेल करते थे, इतनी पढ़ाई जहाँ उस समय कड़ी कड़ी थी, प्रैक्टिकल में फेल करते थे सभी कॉलेजों में। जब से ये इंटर कॉलेज को डिग्री कॉलेज से अलग कर दिया गया तो जो इंटर कॉलेज थे, जो प्लस टू बनाए गए, हाई स्कूल को प्लस टू बनाया गया, वहाँ पढ़ाने वाले शिक्षक हो गए, वो खुद B B A B S C थे, बी एड थे, तो कहाँ से पढ़ा पाते? वहाँ की शिक्षा व्यवस्था को चौपट किया गया, हमारी व्यवस्था ने किया, किसी की भी सरकार हो, बच्चों को बाध्य किया गया कि बाहर पढ़ने के लिए जाएं। दुर्भाग्य तो यह है कि अब टेंथ और और एलेवेंथ करने के लिए बच्चे जा रहे हैं, कोटा में बाहर जा रहे हैं और वहीं से मेडिकल और इंजीनियरिंग की तैयारी कर रहे हैं। मैं एक और चीज बता रहा हूं, मेडिकल के के लिए, के क्षेत्र में मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया के अनुसार 16 लाख की आबादी पर एक मेडिकल कॉलेज की आवश्यकता है। मैं 2004-5 की बात कर रहा हूं। उस समय बेंगलोर में, महाराष्ट्र में, ऐसे जगहों पर जो मद्रास वगैरह में पॉपुलेशन से कई गुना उनके पास मेडिकल कॉलेज और इंजीनियरिंग कॉलेज थे। वहां पर मेडिकल और इंजीनियरिंग कॉलेज एक उद्योग के दर्जे में के रूप का रूप ले चुका था। करोड़ों की बात मैं नहीं कर रहा हूं। इस गरीब राज्य का एक अरब से ज्यादा रुपया प्रत्येक वर्ष आम लोगों का बच्चों को पढ़ाने के लिए कोटा जहां दूसरे स्थानों पर भेजा जा रहा है, दूसरे राज्यों में भेजा जा रहा है, वो पैसा जा रहा है। लोग अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए बाहर भेज दिए और आज संकट के समय में उनको अपने राज्य, अपने घर वापस आने की बात आ रही है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, लेकिन मैं आग्रह जरूर कर रहा हूं कि अपने निर्णय पर सरकार को विचार करना चाहिए कि आखिर, और प्रधानमंत्री का बहुत बड़ी जवाबदेही हो गई है। हम लोग उनके यहाँ मैसेज करेंगे कि आप ये निर्णय लेकर बताइए कि इसी देश में दो तरह की व्यवस्थाएं कैसे चलेंगी।
सबको Munger के बताइए।
आप जब वोट मांग रहे थे तो यह कह रहे थे कि आप जो दोगे ये सीधा मोदी जी के पॉकेट में जाएगा। आप इस देश के सबसे जिम्मेवार व्यक्ति आज इस देश में हैं। आप इस पर निर्णय लीजिए कि या तो आपके योगी जी गलत हैं या हमारे नीतीश जी गलत हैं। रास्ता निकालिए ना, आपको निकालना पड़ेगा। क्योंकि मैं कह रहा हूं कि जो आपका लोकसभा का चुनाव हो रहा था, आपके जो मेंबर गए हैं यहां से अपने मेरिट पर नहीं गए हैं, एक नाम पर गए हैं कि मजबूत प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी, मोदी जी को लोगों ने वोट दिया है। इसलिए मोदी जी इसमें हस्तक्षेप करिए। ये देश में बहुत बड़ा, ये कोरोना के वजह से यह इस तरह की जो आ रही है, डिफरेंसेस आ रहा है राज्यों के बीच में मनमानी करने का, या तो यूपी में मनमानी हुई है या हमारे राज्य में मनमानी हुई है। जल्दी से जल्दी इसका रास्ता निकालिए और जो बच्चे हमारे फंसे हैं, क्या फर्क पड़ता है यदि दस हजार बच्चे वहां होंगे ही दूसरे स्टेट में, तो क्या हमारे पास इतना भी साधन है कि उनको बुला सके अपने यहां? बुलाया जा सकता है। अब कोरोना से का जो हुआ था वो धीरे धीरे लोग एज it is हो रहे हैं। जिस तरह से एक समय मलेरिया से भी लोग मरते थे, ट्यूबरक्लोसिस से मरते थे, अब कोरोना कोई छह महीने साल भर की बात नहीं है। यह कोरोना नाम की डिजीज जो है ये अब विश्व में लगातार ये लंबे समय तक, अंत समय तक रहेगी।
कोरोना के आड़ में जो ये सब चीजें हो रही हैं, अब ये धीरे धीरे नॉर्मल हो जानी चाहिए। एक तरफ बीस तारीख से ऑफिसें खुलने जा रही हैं, जब ऑफिस खुलेगी तो लोग वहां तक जाएंगे, तो कैसे जाएंगे? व्हीकल उनके पास कौन देगा उनको? कि छात्रों को भी और जो लोग पर, वहां बस, बसे हुए हैं, फंसे हुए हैं, प्रवासी मजदूर हमारे हैं, चिंता करिए, विचार करिए। और मैं बिहार की सरकार से मांग करता हूं कि इस राज्य में कितने क्वारंटाइन सेंटर बनाए गए हैं उनका एक लिस्ट प्रकाशित कर दीजिए। उस क्वारंटाइन सेंटर में कितने लोगों को स्टे कराने की कैपेसिटी है ये पब्लिसाइज कर दीजिए। यदि दो चार पाँच सौ या एक हज़ार और क्वारंटाइन सेंटर बनाने की आवश्यकता पड़ती है हमारे बच्चों को बुला करके उसको क्वारंटाइन में रखने के लिए, तो उस क्वारंटाइन सेंटर उनके लिए बनाया जाना चाहिए। माननीय मुख्यमंत्री जी, आप भी छात्र जीवन में रहे हैं, पटना यूनिवर्सिटी की राजनीति आप लोगों ने की है, यह वही बच्चे हैं, इसी राज्य के बच्चे हैं, आपके और हमारे बच्चे ही हैं। लेकिन यह कह देना कि lockdown टूट जाएगा, नहीं आने देंगे, या कहीं से समझ नहीं पा रहा हूं। मैं आग्रह ही कर रहा हूं, विनती कर रहा हूं कि इस पर पुनर्विचार करिए। पुनर्विचार करना चाहिए सूबे के मुख्य सचिव को, सारे जो लोग अभी क्राइसिस मीटिंग हो रही है सबों को करना चाहिए, क्योंकि आप भी एक अभिभावक हैं ना, जिसके बच्चे बाहर फंसे हुए हैं उनको भी तो लगता होगा मेरा बच्चा कैसे वापस आएगा। और ये सब कोरोना का जो भय है लोगों में, पैनिक जो होने की बात है, ये सब धीरे धीरे लोग एज हो जाएंगे। जब लोग इस राज्य में ट्यूबरक्लोसिस से मरते हैं, सांप काटने से मरते हैं, मरने की, की तो ही है, मरने वाले मरेंगे ही, लेकिन कोरोना के नाम पर जो है अभी तक यदि सच्चाई में ईमानदारी से जांच करा दी जाएगी तो जितने डेथ हुए हैं, कोरोना से दो हुआ है, उससे ज्यादा डेथ इस राज्य में हो गया कोरोना के आड़ में मरीजों की उपेक्षा करने की वजह से। कोई भी अस्पताल में गया फीवर का कोई नॉर्मल लेकर के तो आइसोलेशन में डाल दो, जांच के लिए गई वहां पर कि उसका सैंपल गया, जांच रिपोर्ट आने में पांच दिन लग गए, तब तक पता चला कि वो डेथ कर गया और रिपोर्ट आ गई निगेटिव। इसका मतलब है कि उस नागरिक की इलाज हमारा राज्य ने नहीं किया। तो ये सारी चीजें हैं, इसलिए ध्यान दे करके विचार करिए। मैं सिर्फ आग्रह ही कर रहा हूं कि छात्र यदि फंसे हुए हैं बगल में, अब तो ये किसने गलती किया मैं नहीं जानता हूं, लेकिन यह जो खबर है कि योगी जी ने तीन सौ बस भेज दिया कोटा छात्रों को लाने के लिए, तो क्या हमारे बच्चे ये नहीं सोच रहे हैं बैठ करके बाहर में कि हमारी सरकार मेरे लिए कुछ क्यों नहीं कर रही है?
इस पर पुनः विचार करने की आवश्यकता है। उनके लिए यदि पाँच सौ हज़ार क्वारंटाइन सेंटर और बनाने की आवश्यकता है तो उनको बुलाइए और उनको उस सेंटर पर रखिए। इसमें कहाँ कोई बहुत बड़ी परेशानी की बात है। और वेलफेयर स्टेट है ना, आम लोगों के लिए ये स्टेट होती है। और आम लोग यदि कष्ट में को कष्ट हो तो फिर उस वेलफेयर, इस वेलफेयर स्टेट का कोई मायने नहीं रह जाता है। इसलिए मैं आग्रह करता हूं माननीय मुख्यमंत्री जी से कि जो छात्र हमारे बाहर में हैं उनको लाने पर फिर से विचार किया जाए। और आप बात करिए प्रधानमंत्री जी से, आप आप बात करिए कि जो हुआ वो गलत हुआ है, और नहीं तो हमारे बच्चों को भी, राज्य के बच्चों को भी आप बुलाइए। आप भी छात्र लीडर रहे हैं, वहीं से आप लोग आगे आए हैं। छात्रों की उपेक्षा कोई भी सभ्य समाज और सभ्य सरकार नहीं कर सकती है। यह मेरा अपना व्यक्तिगत कॉन्सेप्ट है। छात्रों के हित की उपेक्षा नहीं करनी चाहिए। और मेडिकल कॉलेज की जो मैं बात कर रहा था, 16 लाख की आबादी पर एक मेडिकल कॉलेज एमसीआई के नॉर्म्स के अनुसार होना चाहिए। हमारे बिहार की आबादी 13 करोड़ हो गई है, तो तिरछक आपको करेंगे तो छियानवे, कम से कम आपके पास तिरछक अठहत्तर, सेवेंटी एट मेडिकल कॉलेज बिहार को रिक्वायरमेंट है। हम लोग मात्र अभी 10% पर हैं। तो 40 साल की, 15 साल की व्यवस्था में 3 मेडिकल कॉलेज खुला है, तो कम से कम 50 साल और चाहिए उस टारगेट को पूरा करने के लिए। मैं सिर्फ इसलिए बोल रहा हूं कि मैं सिस्टम को जगाना चाहता हूं, व्यवस्था को जगाना चाहता हूं। हम मुझे किसी से नाराजगी नहीं है, लेकिन मैं इसलिए बोल रहा हूं कि मेरे बोलने से शायद लोगों में को हम क्या कह सकते हैं, एक स्पिरिट पैदा हो लोगों के बीच में। आम लोग नहीं जानते हैं कि 16 लाख की आबादी पर एक मेडिकल कॉलेज होना चाहिए और हमारा राज्य कहाँ खड़ा है। 78 मेडिकल कॉलेज की जगह पर हम लोग आज 9 में हैं। 9 में भी 6 पहले से चल रहे थे, जहाँ 50% वहाँ शिक्षक नहीं है, टीचर स्टाफ का अभाव है। 3 नए मेडिकल कॉलेज जो खुले, बेतिया में खुला, पावापुरी में खुला, मधेपुरा में खुला। तो पावापुरी और ये बेतिया में एडमिशन तो हो रहा है, लेकिन वहाँ पर शिक्षकों की संख्या 70% नहीं है। तो हमारे बच्चे कौन सी शिक्षा लेकर पास आउट होते जा रहे हैं, ये सोचने की बात है। मधेपुरा में इस साल से नामांकन होगा। किस स्पीड से काम हो रहा है इस राज्य में?
थोड़ा स्पीड बढ़ाना चाहिए। आज यदि सभी मेडिकल कॉलेज कम से कम 20-25 मेडिकल कॉलेज खुल गए होते, रेगुलर अपॉइंटमेंट हुआ रहता, तो कम से कम ये एमसीआई का बार बार जो आता है कि कैंसिल कर देंगे, कैंसिल कर देंगे, यह सब चीज़ें नहीं होती। या लोगों के हित की बात होती, लोगों का इलाज संभव हो पाता। ये हो गया छात्र हित की बात। मैं पुनः कह रहा हूँ कि हमारे जो छात्र फंसे हुए हैं उनके ऊपर हमारी सरकार को विचार करना चाहिए और एक हमारे मुख्य सचिव का स्टेटमेंट जरूर आना चाहिए, जो कि पता नहीं कैसे ये हो गया है, अब मीडिया ने कर दिया है कि छात्रों की अनुमति तो श्रमिकों को क्यों रोक रखे हैं, रोक रहे हैं।
उन दोनों को लाना।
दोनों को लाइए ना, दोनों इंपॉर्टेंट हैं। आपस में क्यों ये किया जाएगा समाज के बीच में कि उन किसी का ज़्यादा महत्व किसी का कम महत्व, दोनों ही बराबर महत्व के हैं। और क्वारंटाइन सेंटर पे कितने लोग के स्टे करने का अभी स्थिति है पूरे बिहार में, कितने सेंटर बनाए गए हैं, यह डाटा जल्दी से जल्दी सरकार को पब्लिसाइज कर देना चाहिए अखबारों के माध्यम से। और जितने हमारे छात्र बाहर फंसे हैं, डाटा सरकार के पास होगा, उनके लिए कितने क्वारंटाइन सेंटर बनाने की आवश्यकता पड़ेगी, इस पर विचार करके उनको लाके क्वारंटाइन सेंटर में रखिए। इससे कहीं मुझे फायदा नहीं होने जा रहा है, इससे कहीं ना कहीं छात्रों का सहानुभूति आपके प्रति आएगी, सरकार के प्रति आएगी। आप करिए, विचार करिए। और एक बहुत ही पॉजिटिव बात है, पॉजिटिव बातें इसलिए है कि मेरी निगाह छोटे से अखबार ये कतरन पे चली गई। भारतीय मूल के वैज्ञानिक होंगे ब्रिटेन के कोरोना विशेषज्ञ समूह के अध्यक्ष। बहुत बड़ी गर्व की बात है हमारे भारतीय मूल के लिए, भारत के लिए। ये मामला है भारतीय मूल के वैज्ञानिक और नोबेल पुरस्कार विजेता प्रोफेसर वेंकी रामाकृष्णन ब्रिटेन में उच्च स्तरीय विशेषज्ञों की एक समिति के अध्यक्ष बनाए गए हैं, जो विश्व भर के से प्राप्त आंकड़ों का विश्लेषण कर कोरोना का प्रसार रोकने और इसके दूरगामी समाधान खोजेंगे। ये भारतवासियों के लिए बहुत बड़ी बात है। दूसरी बात, ये आप लोग भी देख रहे हैं कि पूरा विश्व यदि आज कहीं सर्टिफिकेट किसी को दे रहा है तो भारत को ही दे रहा है कि भारत में कोरोना से बचने का, कोरोना के संघर्ष में भारत सबसे सफल साबित हो रहा है। यह बहुत सरकार की भी सभी लोगों का then है और खास करके भारतवासियों का then है। लगी तो लगा कि मुझे बता देना चाहिए आप लोगों को। उसके बाद बहुत ही दुख का विषय है, दुखद विषय है। यह घबराने वाला स्थिति उत्पन्न करता है कि जो लोग अपने जीवन को खतरे में डाल करके आपकी और हमारे जीवन की सुरक्षा के लिए दिन रात एक कर रखे हैं, उन लोगों के साथ बदतमीजियां हो रही हैं, हमले हो रहे हैं, उन, उनके साथ मारपीट की जा रही है। यह रुक नहीं रहा है। ये अखबार आज प्रभात खबर मेरे पास में है। दरभंगा में सर्वे करने गई महिला कर्मियों पर हमला। यहां पर कुशल प्रशासक वही होता है कि वह लिबरल भी होता है और कड़ा भी होता है। जहां कहीं भी हमारे हेल्थ वर्कर पर, चिकित्सकों पर, मेडिकल पर जो हमले हो रहे हैं, उनके खिलाफ जितना सख्त हो सकती है सरकार को करना चाहिए। अरे उन पर केस कम करिए, थोड़ा सा वो आयरन हैंड वाला जो मामला होता है ना, जैसे ही उनके पिछाड़ू पर कुछ देना शुरू करिएगा लोग पीछे हटेंगे। लेकिन ऐसा नहीं हो कि यह लोगों को मैसेज चला जाता हो, चला जा रहा है लगातार कि सरकार कुछ नहीं करेगी, कुछ नहीं करेगी। आप छूट दे दीजिए ना प्रशासन के लोगों को, एक दो जगह इस तरह की छूट दे देंगे, लोगों के ऊपर कार्रवाई हो जाएगी, लोग हिम्मत नहीं करेंगे। लेकिन हर जगह से खबर आ रही है, आए दिन खबर आ रही है कि वहां उनके ऊपर पथराव कर दिया गया, मेडिकल पर हमला कर दिया गया, चोटें लग गई, उनका कागज फाड़ दिया गया। कैसे लोग काम करेंगे? अगर नहीं होता है तो पूरी सरकार से सभी लोगों को विचार करके पैरामेडिकल फोर्स को बुला लीजिए। संकट के समय में फोर्स हमारे जो हेल्थ वर्कर जो जा रहे हैं लोगों को, अब तो सरकार सर्वे करवा रही है घर घर का, उनके साथ निश्चित रूप से पर्याप्त सुरक्षा की व्यवस्था होनी चाहिए। जब वही सुरक्षित नहीं रहेंगे तो फिर उनका मनोबल टूटेगा तो बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा। हमारे हेल्थ वर्कर का, हेल्थ के सेक्टर के लोगों का मनोबल नहीं टूटे, इसलिए उनके साथ जो लोग भी बदतमीजियां कर रहे हैं उनके ऊपर कहीं से भी नरमी बरतने की कोई आवश्यकता नहीं है। उनको जिस तरह से भी हो उनके साथ आप सख्ती से पेश आइए। वो एफआईआर कर देने से, जेल भेज देने से नहीं होगा। उनको उन, उनको जो आर्मी को दे दीजिए ना। जिस तरह से एक आर्मी वाला कहीं खड़ा हो जाता है तो उसका सिर्फ खड़ा होना ही बॉडी लैंग्वेज जो है वह लोगों को कहता है कि नहीं यहाँ काम नहीं चलेगा। उस तरह का कुछ व्यवस्था कर दीजिए हमारे मेडिकोज के लिए। और मेडिकल कॉलेज जो खुलने चाहिए थे दस परसेंट पर हम लोग हैं। इंजीनियरिंग कॉलेज का मेरे पास डाटा नहीं है, मैं अगले लाइव में बताऊंगा कि इंजीनियरिंग कॉलेज कितने होने चाहिए थे। आज मैं एक और बहुत बड़ी जो समस्या है,
पास।
वह समस्या है, वह भी अखबार के ही माध्यम से जानकारी मिल रही है। मैं lockdown का लॉ अबाइडिंग पीपुल हूँ, इसलिए शत प्रतिशत पालन कर रहा हूँ। मैंने जिस दिन से lockdown लगा है, मैंने अपनी सीढ़ी से बाहर कदम नहीं रखा है। पास बनाने में फजीहत, टूट रही डिस्टेंसिंग, लोगों को नहीं किया गया जागरूक, सरल और सहज हो पास बनाने की प्रक्रिया, सहज हो प्रक्रिया। मुझे कहने में कहीं कोई आपत्ति नहीं हो रही है कि जिन लोगों को पास बनाने की जवाबदेही दी गई है, उनके यहाँ का कल्चर अभी ऐसा हो गया है कि वो तो इन्फॉर्म भी नहीं करते हैं कि जो लोग आवेदन कर रहे हैं गाड़ियों के लिए, पास के लिए, कि आपका रिजेक्ट कर दिया गया, किस कारण से रिजेक्ट कर दिया गया। हमारे पास कुछ जानकारी है। जानकारी ये है हमारे पास में कि माननीय पटना उच्च न्यायालय के कुछ अधिवक्ता ऐसे हैं। एक तो बहुत गंभीर मामला यह है कि 97 इयर्स 97 इयर्स ओल्ड मदर जो है पटना उच्च न्यायालय के एक एडवोकेट के मुजफ्फरपुर में है। अब उन्होंने भी अपने पास के लिए अप्लाई किया था कि उनको मदर की तबीयत खराब है, उनको वहाँ जाना है,
क्योंकि सब लोग इंतजार कर रहे थे चौदह को छुट्टी
और वो लोग वेट कर रहे थे कि चौदह को जो lockdown खत्म होगा तो हम चले जाएंगे, लेकिन lockdown तीन मई तक हो गई। अभी अभी इस सुबह के एक तेज तर्रार आईएएस, वरीय आईएएस गृह सचिव की मदर का देहांत की खबर आई। हम लोगों ने भी उसके लिए, उनकी आत्मा की शांति के लिए सहानुभूति का ये किया था। तो क्या इस तरह के बहुत सारे वकीलों की जो माताएं संतानवे साल की, अस्सी साल की बूढ़े लोग, पेरेंट्स उनके जो घर पे फंसे हुए हैं, किसी या आम लोगों के, वो अपने माँ माँ पिता के मरने के बाद श्राद्ध कर्म में ही जाएंगे क्या?
वकील या किसी की भी।
इसलिए जो लोग भी मेरे प्रशासन के लोग भी मेरे ऊपर नज़र रख रहे होंगे, मैं जिलाधिकारी पटना से, ट्रांसपोर्ट के प्रिंसिपल सेक्रेटरी से, चीफ सेक्रेटरी से, सभी लोगों से मांग करता हूं कि ओल्ड एज के ग्राउंड पर जिनके भी, जिन लोगों के भी माता पिता गांव में फंसे हैं, कहीं दूर फंसे हैं इस राज्य में, उनके लिए प्रायोरिटी पर पास बननी चाहिए, उनका पास बनवाइए।
अरे आप भी तो आने आप आप भी, आप लोग भी तो मतलब कि इसी धरती के हो, आपको भी मदर फादर हैं।
वो तो अपने गाड़ी से जाएँगे।
आप सरकारी कार्य कर रहे हो, सामाजिक दायित्वों का कर रहे हो, लेकिन एक अपना माता पिता का ऋण भी होता है। अब वो बेचारे बेचैन है कि संतानवे साल की उम्र में अब उनके मर जाएंगे तो तब तो जाना ही पड़ेगा ना। आप पास देंगे या नहीं देंगे, कोई भी पुत्र ऐसा नहीं होगा कि माता पिता के मरने पर वो नहीं जाएगा। लेकिन मैं आग्रह कर रहा हूं, विनती कर रहा हूं कि लोगों के भी दर्द को समझिए। कोरोना और lockdown की वजह से लोगों को प्रताड़ित करने का जो स्थिति है वो मत उत्पन्न करिए।
ये लोग तो घर में क्वारंटाइन है ही।
जो लोग नहीं, आप एक चीज बत, मैं बता रहा हूं, मैं कोई मेडिकोज नहीं हूं, टेक्निकल नहीं हूं, लेकिन एक अनुभव तो है।
अपने अपनी गाड़ी से जाएँगे।
अनुभव ये कहता है कि जो अधिवक्ता या जो सामान्य लोग अपने घरों में 22 तारीख से lockdown के तहत अपने अपने घरों में बंद हैं, तो उनमें कोरोना कहाँ से समावित हो गया है, उन प्रवेश कर गया है। और यदि वो अपने व्हीकल का या कहीं से व्हीकल इंतजाम करके उस व्हीकल को सैनिटाइज करके यदि वो अपने किसी दूसरे जिले में जाएंगे तो क्या वो कोरोना को ढो कर ले जाएंगे क्या? समझ में नहीं आ रहा कि हो क्या रहा है। इसलिए कम से कम वैसे लोग जिनके मदर फादर जो है, माता पिता ओल्ड एज में हैं, वो यदि वहाँ जाना चाहते हैं अपने मदर फादर के बीमारियों में के समय में, उनके लिए एकदम प्रायोरिटी के आधार पर आपको पास उनका बनना चाहिए अधिवक्ताओं का और खास करके लोगों का, क्योंकि वो अधिवक्ता भी समाज के हैं, वो भी आपके समाज के बहुत बड़े, पूरे सिस्टम के एक बड़े पार्ट हैं।
अधिवक्ता ही नहीं, सभी के लिए मानसिक अवस्था।
हैं? किसी भी समाज के प्रत्येक वर्ग के लिए जिनके माँ मदर फादर जो है ओल्ड एज में हैं और उनको देखने के लिए जाना है, वही उनकी वारी, उनकी ये है गार्जियन है, उनकी देखरेख करने वाले लोग हैं, वो फंस गए हैं, तो उनको अपने माता पिता के पास जाने के लिए आप वाहन का साधन जरूर पास मुहैया कराने का आदेश निर्गत करिए। लोगों को कष्ट देना कोई भी सरकार का उद्देश्य नहीं होता है। हो सकता है कि ये गलती से हो गई हो या ध्यान सरकार का नहीं गया हो, तो इसलिए हम सरकार का और जो लोग भी पास बनाने वाले जिम्मेवार लोग हैं, अधिकारी हैं, उनका ध्यान आकृष्ट करवा रहा हूं कि पेरेंट्स के नाम पर जिनका ओल्ड एज है, बीमार हैं लोग, उन्हें वहाँ, वहाँ तक जाने के लिए आप पास का रिलैक्सेशन दें, पास की सुविधा उन्हें उपलब्ध कराएं। यह कोई आवश्यक नहीं कि मरने के बाद ही आप उनको पास दीजिएगा। आज एक और मेरी नज़र पड़ी है कि शिक्षकों से मैंने आग्रह किया था कि भाई आप हड़ताल तोड़ दो, पता नहीं क्या वो लोग कर रहे हैं, नहीं कर रहे, नहीं जानकारी मुझे, सरकार क्या कर रही नहीं जानकारी। लेकिन एक खबर मैंने देखी जो थोड़ा सा दर्द पहुंचता है कि हड़ताल अवधि में इक्यावन शिक्षकों की मौत हुई है।
तो सरकारी अनदेखी से शिक्षकों की गई जान। शिक्षकों को छः महीने से साल भर से तनख्वाह नहीं मिला हो, पाँच तनख्वाह नहीं मिला हो, ये तो बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं। जो हड़ताल पे हैं, हड़ताली शिक्षकों का हड़ताल अवधि में इक्यावन लोगों की मौत हो गई है। थोड़ा शिक्षकों से भी आग्रह है, सरकार से भी आग्रह है कि जितना जल्दी हो इस स्थिति से दोनों वर्ग आपस में मिल बैठ करके बाहर निकलें और राज्य और समाज की भलाई में दोनों पक्ष जो है अपने को लाएं, हड़ताल खत्म करवाएं। क्योंकि पैसे के अभाव में एक भी व्यक्ति की मौत होती है, भूख से एक भी व्यक्ति की मौत होती है, तो वो वेलफेयर स्टेट के कॉन्सेप्ट को, की अवधारणा को ही ध्वस्त करता है। और मैं इतना ही कहूँगा
कोरोना के लिए सब
कि कोरोना आया है तो कोरोना से हम लोग सीख भी रहे हैं। बहुत अच्छा लगता है कि जब अखबार में रोज़ ये खबर देख रहा हूँ कि आम लोग, खासकर युवा वर्ग आकर के विभिन्न जगहों पर लोगों को राहत सामग्री पहुंचा रहा है हर तरह से। अभी थोड़ी देर पहले मुझे जानकारी मिली कि मझौलिया में वहाँ के बच्चों ने प्रशासन के साथ मिल करके फल विक्रेताओं को, आपको सब्जी विक्रेताओं को
सब्जी मास्क
जी मास्क भी वितरण किया है।
सुजीत जी का नाम
एक वहाँ का एक बड़ा समाज सेवी है सुजीत रमन सिंह, थाना प्रभारी मझौलिया, इस सारे लोगों को मैं देख रहा था कि इन लोगों ने वहाँ पर एक बड़ा काम किया है। और ये कितना बड़ी बात है, कितनी माने ये आश्वस्त करता है कि संकट के समय में यह देश एक हो जाता है, लोग एक हो जाते हैं, सारी अपनी रंजिशें बोलते हैं, एक दूसरे को सहयोग करते हैं।
हमारे रक्त वीरों
और अभी हमारे जितने इस राज्य के रक्तवीर हैं, युवा हैं, आज फिर जानकारी मिली कि कुछ रक्त वीर आकर के पीएमसीएच में भर्ती मरीजों को उन्होंने अपना रक्त दिया है। सैल्यूट है ऐसे युवा और रक्तवीरों को जो इस कोरोना के घड़ी में अपने जीवन को संकट में डाल करके दूसरे की जान को बचाने के लिए इतना बड़ा काम कर रहे हैं। हम ये नहीं कहेंगे कि भाई हमारे मंत्री जी कहाँ दिख रहे हैं, नहीं दिख रहे हैं, ये सब बातें बेकार की चीज़ें हैं। पॉजिटिव थिंकिंग में रहना है, लेकिन जागरूक करने के लिए निष्पक्ष होकर बोलना तो चाहिए ही, और मैं बोल रहा हूँ। और फिर एक बार सरकार को अपना रेगुलर जो है ये करते रहना चाहिए कि हमारे मेडिकोज के पास पर्सनल प्रोटेक्टिव किट उपलब्ध है या नहीं है। अब सचिवालय खुलेगा, सारी ऑफिसेज खुल रही हैं, तो स्टाफ को सारी चीज़ें मुहैया होनी चाहिए।
और हम लोग ये फिर अगले दिन नए इशू पर, और जितने लोग जुड़ रहे हैं, जितने लोग हमारा उत्साहवर्धन कर रहे हैं, और मैं ये लोगों से मांग कर रहा हूँ, मैं आप लोगों से सलाह भी मांगता हूँ कि आप लोग अपने अपने सब विषय जो हमसे जानकारी चाहते हो मेरे से, हमसे आप बोलिए, पूछिए, हम कोशिश करेंगे उसका जवाब देने के लिए। आज एक दो लोग ऐसे थे जो अपने को समाजसेवी बनते हैं, उन्होंने कहा बाबा आपके बोलने का कोई असर नहीं हो रहा है। तो मैं उनके लिए सिर्फ इतना ही कहना चाहता हूँ, पता नहीं कोई मानस पुत्र की कौन पुत्र कहलाते हैं वो, मैं उनको इतना ही कहना चाहता हूँ कि यदि सच्चाई के लिए माचिस की एक तिल्ली भी किसी ने जला दिया तो उसकी सफलता का वो मापदंड होता है। आपके लिए इतना ही काफ़ी है। धर्मेंद्र कुमार जी जुड़े हैं, इन्होंने कहा कि फार्मेसी कॉलेज की बाढ़ ला दी गई है बिहार में, लेकिन फैकल्टी कहाँ से आएंगे बिहार में? बच्चों, lockdown के बाद इन सब विषयों पर हम लोग बात करेंगे। क्योंकि हमारा राज्य, ये आपको नर्सिंग स्कूल की मैं बात बता दूं, नर्सिंग कॉलेज, नर्सिंग माफिया, जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होता है नर्सिंग, जो कि मेडिकल सिस्टम की आंखें होती हैं हमारी नर्सेज, इनके लिए इन माफियाओं ने इस राज्य में मशरूम की खेती जो होती है उस तरह से नर्सिंग कॉलेज खोली और हमारी व्यवस्था ने उसको अनुमति दिया दो दो कमरे में। और जब परीक्षा होती है तो मैंने तो यहाँ तक देखा कि पीएमसीएच के सामने से लोग एप्रॉन खरीद रहे थे, नर्सेज का ड्रेस खरीद रहे थे। व्यवस्था इतनी कि पास नामांकन से लेकर पास करवाने तक का सारा ठेकेदारी होता है। इसलिए ये सब चीज़ बाद में हम लोग lockdown के बाद कर, बात करेंगे। बीएड कॉलेज खोलने के लिए गवर्नमेंट अपने यहाँ कॉलेज खोलने में पर, उसको परेशानी होती है, लेकिन जो प्राइवेट कॉलेज खोलने के लिए आएंगे, प्राइवेट स्कूल खोलने के लिए आएंगे, मैं एक, एक उदाहरण दे रहा हूँ। अभी इस राज्य में बहुत सारे ऐसे पीजी डिपार्टमेंट हैं जिसको कि एमसीआई से मान्यता नहीं है। जो मेरे पास डिपार्टमेंट की जानकारियाँ थी, पता नहीं कुछ हो गया होगा तो अलग बात है। बिना पी मान्यता का पीजी की पढ़ाई हो रही थी पीएमसीएच जैसे प्रीमियर मेडिकल कॉलेज में। हमने उस पर 2007 में मुकदमा किया था कि जो ये डिग्रियां बांटी जा रही हैं इनकी मान्यता एमसीआई से नहीं है, और हमारे वैसे चिकित्सक जो बिहार के बाहर बहुत जगहों पर हैं जब प्रमोशन की बातें आती हैं तो वो अपने को खुल के वहाँ प्रोटेस्ट नहीं कर पाते कि जिस संस्थान में बिहार के बाहर बस वहाँ डॉक्टर हैं, शिक्षक हैं, उन्हें वहाँ के लोग बताते हैं कि तेरी नौकरी चली जाएगी तेल बेचने, इसलिए कि तेरे, इसलिए कि आपके पास जो डिग्री है उसकी मान्यता आपके राज्य में नहीं है। तो उस तरह से प्राइवेट कॉलेज जितने नर्सिंग के खुले, आप फार्मेसी की बात कर रहे हो, फार्मेसी कॉलेज की बात कर रहे हो, फार्मेसी कॉलेज कैसे खुलते हैं, क्या होता है? जब नर्सिंग का इस तरह से हुआ तो फार्मेसी का भी दो चार कमरों में कॉलेज चलेगी, क्या दिक्कत है? चितरंजन राय जी, आपका बहुत बहुत आभार, आप बहुत एक्टिव हो गए हैं, इसी तरह से लगे रहिए अपने क्षेत्र में। और विपदा के समय में जो संघर्ष करता है, जो लोगों के हक के लिए सामने आता है, वही सामाजिक योद्धा होता है। आपने जिनका आज तक राशन कार्ड नहीं बन पाए, जो कि खाद्य आपूर्ति विभाग के नाकामियों का नतीजा और आज वह दाने दाने के लिए तरस रहे हैं, वह कोरोना के शिकार भी नहीं, लेकिन लगता है भूख से वह मर जाएंगे। उन पर बोलने की ज़रूरत है और उनकी समस्याओं को पटल पर लाने की ज़रूरत है। हमने चितरंजन जी आज कहीं देखा है, अखबार के मुख्य पृष्ठ पर मैंने कहीं देखा है कि माननीय मुख्यमंत्री जी का ये स्टेटमेंट है कि जिनके पास राशन कार्ड नहीं, माननीय मुख्यमंत्री जी का स्टेटमेंट मैंने देखा है कि जिनके पास राशन कार्ड इस राज्य में नहीं है उन्हें भी राशन दिया जा रहा है और दिया जाएगा।
जाएगा।
तो हम इस पर थोड़ा तहकीकात कर लेते हैं, जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। कल जब मैं आऊँगा तो उस पर आपके इस विषय पर विशेष आपसे हम बात करेंगे। और फिलहाल मैं
इस पर
सरकार से मांग करता हूं कि इसमें तेजी लाएं, जिनके पास राशन कार्ड नहीं है उनको, और ख़ास करके ये अभी जो चितरंजन राय जी जो हैं, ये तीरों ब्लॉक जो है वहाँ का ये मामला है। मैंने पिछले में भी बोला था, पिछले बार के लाइफ में भी, इसका मतलब कि वहाँ सुधार अभी नहीं हुआ है। तो जन वितरण प्रणाली की पीडीएस का जो मामला है, गरीबों के अनाज का मामला है, मैं फिर दोहरा रहा हूँ कि इस संकट की घड़ी में सरकार के लिए सबसे बड़ी कोई चुनौती है तो वह गरीबों का निवाला है। कम से कम मुझे इस बात के लिए आने वाले समय में यह नहीं बोलना पड़े कि यह राज्य हमारा जो है वह गरीबों का निवाला छीनने वाली यह सरकार है, मुझे नहीं बोलना पड़े। मैं उम्मीद करता हूं कि इस पर आप लोग सक्रिय होकर के संकट के समय में गरीबों का अनाज सही तरीके से, अभी मैंने कहीं देखा है कि किसी किसी जगहों पर दाल नहीं मिल रही है, कहीं पर जो प्रधानमंत्री ने अनाउंसमेंट किया कि तीन महीने का फ्री अनाज दिया जाएगा वह नहीं मिल रहा है। तो लोगों को भी थोड़ी धैर्य रखने की आवश्यकता है। हो सकता है कि ट्रांस कि ट्रांसपोर्टेशन में थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा हो।
आपकी अपने एरिया में नहीं मिल रहा है यहाँ।
जब प्रधानमंत्री ने कहा है कि तीन महीने का अनाज दी जाएगी तो निश्चित तौर पे दी जाएगी। सिर्फ सामाजिक योद्धाओं को और आप जैसे चितरंजन राय जी हो गए, विनय तिवारी जी हो गए, ऐसे लोग जागरूक रहिए।
आप सजग रहेंगे तो निश्चित तौर पर गरीबों का हक जरूर मिलेगा। जब समाज जगा रहेगा तो कोई भी सरकारें समाज की उपेक्षा नहीं कर पाती है। और यह बड़ा सुखद बात है कि हर राज्य में, हर हर जिले में, हर ब्लॉक स्तर पर सामाजिक योद्धा और हमारे जो रक्तवीर हैं, ये सारे लोग सक्रिय हैं। तो निश्चित तौर पर गरीबों की हक की जो हकमारी का जो प्रयास जो लोग भी करेंगे वो सफल नहीं हो पाएंगे, और करेंगे तो पकड़े जाएंगे। तो इस बार जो स्थिति होगी, मैं समझता हूं कि वो उन्हें बहुत महंगा पड़ेगा। जो लोग भी गरीबों का हक मार रहे हैं, ऊपर वाले का भी मार पड़ेगा। और यह जो सफेद दाढ़ी वाला जो प्रवचन दे रहा है, यह इसके लिए एड़ी चोटी लगा करके, इशू बना करके पटना हाई कोर्ट से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक गरीबों की आवाज बनकर मैं जरूर लड़ूंगा। विनय कुमार तिवारी जी, क्वारंटाइन सेंटर पर भोजन, पानी, शौचालय की समुचित व्यवस्था होनी चाहिए। कई जगहों पर इसकी कमी होने के कारण लोग भाग जा रहे हैं। एक नया विषय आया। तिवारी जी, आपने नई जानकारी दिया है। तो सबसे पहले मैं यह कह दूं कि लोग जो भाग जा रहे हैं तो वो नहीं भाग पाए, इसके लिए समाज को भी और खास करके सरकार को, पुलिस प्रशासन को इस पर जहां जहां क्वारंटाइन सेंटर बना है, पुलिस प्रशासन को, लोकल थाना पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन को यह जवाबदेही दी जानी चाहिए कि जितने क्वारंटाइन सेंटर बने हैं, जहां लोग क्वारंटाइन के लिए रखे गए हैं, उनकी सुरक्षा और वो भाग नहीं पाए, यह व्यवस्था सुनिश्चित करने की जवाबदेही लोकल थाना को, सरकार को दे देना चाहिए जितना जल्दी हो सके।
व्यवस्था उनकी सुविधा उनकी सुविधा
और सुविधा की बात रह गई कि उनके लिए शौचालय की व्यवस्था नहीं है, भोजन की व्यवस्था नहीं है, तो निश्चित तौर पर आपका विनय कुमार तिवारी जी जो आप मांग कर रहे हैं, आपकी मांग को मैं सार्वजनिक तरीके से रख रहा हूं, सरकार से मांग कर रहा हूं कि सभी जगह ये वेरीफाई करा लें जिला प्रशासन के माध्यम से कि जितने क्वारंटाइन सेंटर हैं वहां पर जो लोग रखे गए हैं उन्हें किसी तरह की परेशानी नहीं हो रही हो, नहीं हो। अनूप नारायण सिंह जी भी जुड़े हैं। अरे वाह, आज तो लगता है कि योद्धाओं की आज भीड़ लगी। शंभू सोनी सिवान से, संजीव कुमार जी, वाह वाह, पवन ठाकुर, नीरज कुमार, ये तो आप लोग जवाब दे रहे हो। किसी व्यक्ति ने कहा कि आपकी आवाज का असर नहीं पड़ रहा है, वो यदि देख रहे होंगे, वो मानस पुत्र महाराज जो हैं, तो उनको समझ में आ जानी चाहिए बात।
वो हाईलाइट
और अनंत प्रकाश गौतम जी, शंभू सोनी, संतोष पांडे शास्त्री जी, विनय कुमार तिवारी जी, नीलम सिंह करनी सेना। अब अब इससे बड़ी सफलता क्या हो सकती है बाबा के लिए, मनोबल हाई करने के लिए, कि अब कोई करनी सेना है, उनकी जो है लीडर, वह कह रही है, सपोर्ट कर रही है बाबा को कि आप आगे बढ़िए। सर संजीव कुमार, रक्तवीर अमित कुमार, शंभू सोनी, ये कोने कोने में इसका मतलब यही है कि सामाजिक योद्धा और समाज के लोग, हमारे खासकर युवा बच्चे जो है वो जगे हुए हैं और वॉच कर रहे हैं।
इसको
शंभू सोनी जी सिवान से हैं। बाबा प्राइवेट स्त्री रोग विशेषज्ञ की जितनी भी सारी क्लिनिक नहीं, सारी क्लिनिक नहीं खुल रहा है, बहुत सारी तकलीफ है गर्भवती महिलाओं को उठाना पड़ रहा है, कृपया इसे भी विचार व्यक्त किया जाए। अरे शंभू सोनी जी, आपका बहुत बहुत आभार इस विषय को उठाने के लिए, क्योंकि मुझे सिवान से एक जानकारी लोगों ने मांगा था। एक गर्भवती महिला है गोरिया कोठी गांव में, उसको दिखाने के लिए बात हो रही है, तो गांव में यह तो आप एक दो दिन में हो नहीं सकता है। यह इस सिस्टम का, स्वास्थ्य विभाग का फेल्योर है कि ग्रामीण क्षेत्रों में महिलाओं के इलाज के लिए लेडी डॉक लेडीज डॉक्टर, प्रसूति स्त्री एवं प्रसूति विभाग की डॉक्टर की पोस्टिंग नहीं है। बहुत से कारण है, डॉक्टर वहां जाना नहीं चाहती क्योंकि वहां सुविधा नहीं है, उनके रहने का व्यवस्था नहीं है, बहुत सारी चीजें हैं। लेकिन इस समय कोरोना के समय में lockdown सरकार ने लगाया है, तो lockdown की स्थिति में सरकार से मैं ये जानना चाह रहा हूं, मैं नहीं बात करना चाहता लेकिन समाज के लिए तो करना पड़ेगा। माननीय स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे जी, यह आवाज सिवान से उठी है। सिवान के लोग ये जानना चाह रहे हैं कि प्राइवेट अस्पताल में जो नर्सिंग, जो स्त्री डॉक्टर हैं वो अपना क्लिनिक बंद रखी हैं, और जो गोरिया कोठी गांव है, बहुत सारे गांव ग्रामीण अस्पतालों में लेडी डॉक्टर नहीं है। आपने चार साल में क्या किया है? यह सिवान के लोग पूछ रहे हैं, मैं नहीं पूछ रहा। वैसे पूछने का अधिकार मुझे भी है क्योंकि मैं भी इस देश, इस राज्य का एक सजग नागरिक हूं। आप यह तहकीकात कर लीजिए माननीय मंत-, स्वास्थ्य मंत्री जी कि सिवान जिले में जो नर्सिंग, प्राइवेट नर्सिंग होम की जो महिला चिकित्सक हैं वो क्यों नहीं महिलाओं को देख रही, गर्भवती महिलाओं को। आपके अस-, आपके अस्पताल, सरकारी अस्पतालों में जहां महिला चिकित्सक की पोस्टिंग आपने किया है, जहां नहीं किया तो बात ही नहीं है, लेकिन जहां किया है वहां पर वो जा रही हैं कि नहीं जा रही हैं, इलाज लोगों का हो नहीं रहा है, हो रहा है कि नहीं हो रहा है। और जो लोग भी पटना आना चाहते हो, गर्भवती महिलाएं, उनके लिए आप वहां के जिलाधिकारी से बात करिए और उन्हें उनकी गाड़ी से आने के लिए पास की व्यवस्था के लिए निर्देश जारी करिए जिलाधिकारी को, सिवान को, कि आप सी-, सिवान को ही क्यों, पूरे बिहार के जिलाधिकारी को आप निर्देश जारी करिए कि जितनी बिहार में गर्भवती महिलाएं हैं वो यदि आल-, इलाज के लिए आना चाहती हैं, पीएमसीएच पटना राजधानी आना चाहती हैं, तो उन्हें उन-, तुरंत जो है तत्क्षण उन्हें गाड़ी के पास की सुविधा उपलब्ध कराई जाए।
ये बहुत बड़ा, मैं आभार व्यक्त करता हूँ शंभू सोनी जी का, जिन्होंने इस तरह की इतने गंभीर मुद्दे को सामने लाया। और मैं समझता हूँ कि कोई भी सरकार इसकी उपेक्षा नहीं करेगी। गर्भवती महिलाओं को इलाज के लिए गाड़ियां उपलब्ध कराई जाएंगी। आलोक रंजन जी भी जुड़े हैं, बबलू उपाध्याय, बबलू उपाध्याय जी ये आप इस राज्य के एक बड़े सामाजिक योद्धा हैं, ये आपने साबित किया है, इसलिए आपका ये बहुत बहुत आभार। और आप लोग जिस तरह से उत्साह बढ़ा रहे हैं, मैं तीन सौ पैंसठ दिन, मैं वादा करता हूं कि आप लोग यदि सुनना चाहेंगे तो मैं तीन सौ पैंसठ दिन जो मैंने बाईस साल अपना सामाजिक जीवन जिया है, तीन सौ पैंसठ दिन भी मैं आकर बोल सकता हूं, वह भी कम पड़ जाएगा। लेकिन मैं जितना हो पाएगा lockdown के पीरियड में जरूर समाज की बातों को उठाऊंगा। और आप लोगों से आग्रह करते हैं कि आप लोग मुझे बताएं कि मैं किन किन बिंदुओं पर बोलूं, और आप लोग जो बोलेंगे, मैं उस जो भी बोल रहा हूं ये आप लोगों की आवाज़ है। और मुझे गर्व इस बात का है कि कम से कम मुझे इन सारी चीज़ों को बोलने का मौका मिल रहा है और आप लोग सुन रहे हैं। और मैं बता रहा हूं कि जो मैं बोल रहा हूं, भले कुछ लोगों को लगता हो कि इसका असर पड़ रहा है कि नहीं पड़ रहा है, इसका असर निश्चित तौर पे पड़ रहा है कि व्यवस्था में बैठे हुए, हुए जो भी लोग हैं वह जानते हैं कि सामने से जो गुड्डू बाबा बोल रहे हैं वह लूज टॉक नहीं करते हैं, वह समाज हित की बात करते हैं। और गुड्डू बाबा जो बोलते हैं वो समाज का आई बन करके, आंख बन करके बोलते हैं, और वो सरकार का ही एक तरह से काम हो जाता है। आज इतना ही रहने दीजिए, और फिर आप लोग ये बताइएगा कि और किस बिंदु पर मैं बात करूं, किस विषय पर।
इसको पढ़िए।
अच्छा, अभी भी रक्तवीर अमित जी का एक आ गया। बाबा जी आज पीएमसीएच के परिसर में देखा कि ऐसे लावारिस लोग हैं इस lockdown में जिनका हालत बदतर है, उसमें सरकार जरूर ध्यान दिया जाए। पीएमसीएच का लावारिस वार्ड जब खुला था उस समय मैंने विरोध किया था। लावारिस मरीज जब जनरल वार्ड में रहा करते थे तो जनरल लोगों की सहानुभूति उनके साथ होती थी, डॉक्टर उसकी उपेक्षा नहीं कर पाते थे। लेकिन पता नहीं एक तथाकथित सरकार के करीबी एक सामाजिक कार्यकर्ता थे, उन्होंने एक कॉन्सेप्ट लाया लावारिस वार्ड का। बहुत सारे पैसे खर्च हो गए, इमरजेंसी में एक अलग केबिन बना था, फिर वहां से हटा, फिर इधर गया। अब स्थिति हो गई कि जो लावारिस वार्ड है उसको लावारिस वास्तव में छोड़ दिया गया है। इसके लिए मैं मानव अधिकार आयोग भारत सरकार में मुकदमा लड़ रहा हूं। कई बार डेट पड़ चुकी है। हमने वहाँ लावारिस मरीजों की हालात का वहाँ पर कंप्लेंट किया है human rights, national human rights commission में, वो चल रहा है। चूँकि अभी जो आपने इशारा किया है, देखा है, मैं फिर से अधीक्षक पीएमसीएच से बात करता हूं कि आप उस पर ध्यान दीजिए, प्रिंसिपल से बात करूंगा और निश्चित तौर पे इसका असर होगा, और नहीं होगा तो मैं lockdown कल तोड़ूंगा दो बजे तक और मैं पीएमसीएच देखने के लिए जाऊंगा लावारिस वार्ड को। यदि सुधार नहीं हुए तो मैं कल दो बजे lockdown तोड़ूंगा। मैं ओपन फेसबुक पर बोल रहा हूं, सरकार के लोग सुन रहे हैं, जो भी होगा मैं देखूंगा, लेकिन मैं कल दो बजे lockdown तोड़ूंगा अपना पीएमसीएच के लावारिस वार्ड को देखने जाने के लिए। और इसी के साथ आज का आप लोग हमसे जुड़े और इसलिए सभी लोगों का आभार। कोरोना में lockdown का पालन सब लोग कर रहे हैं, मैं भी कर रहा हूं। मैं इसलिए बोलता हूं कि तोड़ने की बात विवश लोग करेंगे तो ज़रूर तोड़ूंगा, लेकिन मैं समझता हूं कि जो ये बात सामने आ गई है, इस समय सुपरिटेंडेंट से मैं बात करूंगा और निश्चित तौर पे उसमें सुधार हो जाएगी। लेकिन लावारिस वार्ड ही क्या, मैं खुलकर बोल रहा हूं कि पीएमसीएच का वह स्वर्णिम स्थिति था, स्वर्णिम काल था कि अंग्रेजों के ज़माने में मरीजों को गर्म पानी बेड तक मुहैया कराई जाती थी। गर्म पानी का टैंक था वहां पर, आज भी अवशेष के तौर पर दिखेगा। पीएमसीएच के ब्लड बैंक में एक फ्रिज है लकड़ी का, आज भी इस एशिया का, एशिया में, एशिया महाद्वीप में जब माइक्रोस्कोप की खरीदारी हुई थी, तीन खरीदे गए थे भारत में, तो उस समय एक माइक्रोस्कोप मिला था हमारे Prince of Wales medical college PMCH को, जो पता नहीं आज है कि नहीं है, वो हमारे ईएनटी डिपार्टमेंट में रखा था। वह पीएमसीएच की गरिमा थी। हम लोग उसकी गरिमा को बचाने के लिए प्रयास कर रहे हैं, लेकिन पता नहीं सिस्टम में कौन सा वो जंग लग चुका है जो हो नहीं पा रहा है। और इसका सबसे बड़ा कारण यह रहा है कि हमारा इस राज्य का युवा सिर्फ और सिर्फ अपने बारे में जब से सोचना शुरू कर दिया, यह भ्रांतियां फैला दी गई कि राजनीति गंदा है, वहां मत जाओ। मैं फिर दोहरा दे रहा हूं कि राजनीति उस अग्नि के समान पवित्र है जो अग्नि पाकशाला की श्रृंगार होती है, और वही अग्नि पाकशाला को जलाकर श्रृंगार वो राख कर देती है। और चूंकि आप अच्छे लोग के दिमाग में ये डाला गया कि आप गलत जगह है मत जाओ, तो आपने वैक्यूम छोड़ा तो आज झेलिए, झेलेगा कौन? आप ही लोग झेलेंगे ना। लेकिन आप लोग सजग रहिए, सब कुछ स्वतः ठीक होने। जिस राज्य का, जिस देश का युवा सजग होता है वह राष्ट्र संपन्न और समृद्ध होता है, राज्य समृद्ध होता है, यह राज्य भी समृद्ध बनेगा। इसी के साथ मैं सभी लोगों का अभिवादन करता हूं। आप लोगों ने मुझे सुना और यह उम्मीद करते हैं कि फिर नए विषय पर बोलने के लिए आप लोग मुझे सुझाव देंगे, जानकारियां देंगे, मैं फिर कल आकर के बोलूँगा।